अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो आप लोगों को पता ही है ना कि मैं हमेशा कहती हूँ कि जो इंसान के साथ में गलत होगा तो मैं उसका सपोर्ट करूँगी, और मैं जिसको सपोर्ट करूँगी अगर वो बंदे ने गलत किया तो मैं उसके ख़िलाफ़ भी वीडियो बनाऊँगी। तो मैं किसी की बंधी हुई नहीं हूँ और ना ही तो मैं किसी की ऐसी सपोर्टर हूँ कि मैं बस उसके गुन गाऊँ, उसकी गलतियों पे भी आ, उसे सपोर्ट करूँ, ऐसा कुछ नहीं है। मुझे जहाँ गलत लगेगा मैं इसको गलत भी बोलूँगी, जहाँ सही लगेगा मैं सही बोलूँगी। और नैना के लिए जो वीडियो बनाई थी उससे पहले भी मुझे कमेंट आए थे कि आप नैना की सपोर्ट में वीडियो ना बनाए, तो अगर नैना को कोई जगह पे नैना ठीक थी, सही थी, तो वीडियो बनाना मेरा काम था तो मैंने बनाई। हाँ, अगर नैना गलत करेंगी, नैना मौका देंगी अगर उसके ऊपर रिएक्शन देने का, तो मैं ज़रूर रिएक्शन दूंगी। तो जैसे कि मैंने कहा मैं किसी भी एक बंदे की सपोर्टर नहीं हूँ, जो बंदा जैसे करेगा उसके ऊपर वैसा रिएक्शन आएगा। पहले तो मैं बात करूँगी, टिड्डी डांसर कहती है उसे फरिया, तो टिड्डी डांसर की मैं बात करूँगी कि आज टिड्डी डांसर कह रही थी कि आवाज़ का भी पर्दा होता है, मतलब गुड़ खा के गुलगुले से परहेज करना, ये कह रही थी ये। तो आप लोग ये देखिए कि बातें कौन कर रहा है इस्लाम की, परहेजों की बातें कौन कर रहा है, जो खुद नंगे नाचते रहे हैं, जो खुद लोगों ने ऐसे ऐसे काम किए हैं जो तोबा तोबा कबूल होने वाले काम नहीं है, तोबा कबूल ना हो ऐसे ऐसे काम इन लोगों ने किए हैं। और ये कह रही थी सलमा के लिए कि आवाज़ का पर्दा होता है, मतलब वो व्लॉग में बोले तक के ना, ये इसका बोलना था कि इसका टिड्डी डांसर आ, क्या नाम है, नौशीन मुल्तानी टिड्डी डांसर, इसका ये कहना था कि आवाज़ का पर्दा होता है। तो तुम लोग जिसको सपोर्ट कर रहे हैं वो तो बड़ी पर्दे वाली है भाई, फिर तो है ना, दूसरे के बच्चे पैदा करके रखी है, बड़ी पर्दे वाली है भाई, दस दस अफेयर की है लेकिन पर्दे वाली है, उसकी आवाज़ आज तक किसी ने नहीं सुना कि बड़ी ही पर्दे वाली है ना। और तो और कभी उसने जीजा के घर खराब करने की कोशिश नहीं की, जीजा के साथ में मुंह काला नहीं की, और तो और किसी और का बच्चा पैदा करके, एक नहीं दो नहीं तीनों बच्चे किसी और के पैदा कर करके और के सपोर्टर बात करते हैं पर्दे की, और ऐसे लोग को पर्दा कर रहे सपोर्ट कर रही है कौन, टिड्डी डांसर, ठीक है। टिड्डी डांसर ऐसी घटिया किस्म की गिरी हुई कॉल गर्ल को सपोर्ट कर रही है और बात कर रही है आवाज़ के पर्दे की। वाह भाई वाह, ये बड़ा अच्छी बात कही। तो इतना ही मालूमात है ना, तो जो तुम्हारी पिटारा है ना उसको भी पर्दा सिखाओ। बड़ा सीना दिखा दिखा के बनाती है और मर्दों को लुभाती है, सारी दुनिया को दिखाती है कि मेरा फिगर देखो, मैं दुबली हो रही हूँ, मैं मोटी हो रही हूँ, ये हो रहा है वो हो रहा है। तो है ना ये सब जो तुम बयानबाजी करती हो ना, तो पहले जाके अपनी मालकिन को सिखाओ। और तुम अपने अंदर भी झांक के देखना कि तुमने कौन कौन से घटिया काम किए हुए, तुम कितनी शरीफ जादी हो, तुम कितनी ज़्यादा मतलब पर्दे वाली हो। पहले अपने आप को देखो, फिर रखना सलमा को नाम के पर्दा होता है किसका, आवाज़ का। वाह भाई वाह, बहुत ही ज़्यादा अच्छा। लख लानत है तेरे ऊपर टिड्डी डांसर। अब कुछ टाइम क्या शुरू से जब से मैंने बताया है ना कि सलमा प्रेग्नेंट है, ये मैंने ही सबसे पहले बताया था। उसके बाद से इतने सारे कमेंट आए थे, मतलब थोड़ा टाइम चला गया, उसके बाद से कमेंट आना शुरू हो गए कि सलमा प्रेग्नेंट नहीं है, नहीं है, नहीं है। तो मैंने ये सोची कि हाँ थोड़ा टाइम जाएगा, ऐसा तो कोई बात है नहीं कि रिश्ता हुआ है कि नहीं हुआ है, वो तो चलो पता ही नहीं चलेगा। प्रेगनेंसी है आज नहीं तो कल पता चल जाएंगी। तो इसके ऊपर मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई, कोई भी क्लियरिटी नहीं दी मैंने। मैं सोची आज नहीं तो कल पब्लिक को दिख जाएगा, पब्लिक समझ जाएंगी, इसके ऊपर जवाब देने का कुछ बनता नहीं। लेकिन यार पब्लिक तो अभी तक नहीं समझी। हालांकि साफ नज़र आता है, अगर सलमा को देखोगे ना, साफ नज़र आता है कि वो प्रेग्नेंट है या नहीं है। तो मुझे आज भी आज भी मुझे कमेंट आया था कि दी सलमा प्रेग्नेंट नहीं है, लगता है सलमा ड्रामा कर रही है, इन लोगों ने इस बात का भी ड्रामा किया है, इन लोग मिले हुए हैं, ये है वो है। तो फिर मुझे लगा कि चलो ये तो बनता है यार कि अब जाके मैं क्लियर कर दूं, नहीं तो कल को लोग ये बोलेंगे कि सलमा ने किसी और का बच्चा लेकर आ गई है। सही है, हालांकि बच्चा आएगा तो पता तो चल ही जाएगा कि ये लोग जो लोग आज भी शक कर रहे हैं सलमा के ऊपर, वो फिजूल का शक कर रहे हैं। फिर भी आ, कमेंट आए हैं कि दो तीन बातें हैं, दो बातें आ, जो मुझे कमेंट में आई हुई थी, तो मैं सोची उन बातों को क्लियर कर दूं। तो आगे आप लोग वीडियो देखना, आप लोगों को आप लोगों के सवाल का जवाब मिल जाएगा कि सलमा सच में प्रेग्नेंट है या नाटक कर रही है। तो आगे आप लोग ये क्लिप देखिए, उसके बाद में मैं आप लोगों से और कुछ ज़रूरी बातें करती हूँ। तो ये जो मैंने पॉइंट किया है ये आप गौर से देखिए। आप लोगों को बेबी बम मेरे ख्याल से नज़र आ रहा होगा, जो लोग आज भी सलमा के ऊपर उंगली उठा रहे हैं। और आज मैंने एक लाइव में भी सुना है कि सलमा ढोंग कर रही है, कितने महीने हो गए अभी तक के तो बच्चा हुआ नहीं है, ये है वो है, ये सब ढोंग है, सलमा प्रेग्नेंट नहीं है। हाँ, लाए मुझे कमेंट के साथ साथ ऐसी लाइव भी देखने के लिए मिली है जहाँ पे ये लोग ये बातें कर रहे थे कि सलमा प्रेग्नेंट नहीं है, वो बेवकूफ़ बना रही है पब्लिक को और बहुत सारी ऐसी बातें। तो आप लोगों ने ये क्लिप देख लिया तो आप लोगों को यकीन हो गया होगा कि हाँ, सलमा वाकई में प्रेग्नेंट है। और वो इतनी बेशरम नहीं है सितारा की तरह ना, वो बेशरम नहीं है कि वो बेबी बम निकाल निकाल के दिखाए। और वो ऐसे कोई कपड़े में भी नहीं आती है सामने कि जिसमें से बेबी बम एकदम ज़्यादा हाईलाइट होके दिखे। वो शर्म वाली है, वो तहजीब वाली है, वो घर में भी अबाए के जैसा पहनती है, ढीला ढीला होता है तो उसके अंदर इतना ख़ास नज़र नहीं आता। तो इसका मतलब ये नहीं है यार कि हम लोग ज़बरदस्ती का ही बोल रहे हैं कि सलमा प्रेग्नेंट है और उसके झूठ में साथ दे रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सलमा सच में प्रेग्नेंट है और आप लोग प्लीज़ उसके लिए दुआ करना कि वो अकेली है। जो सितारा ने गेम करके उसको अकेला कर दिया है, जिस टाइम पे उसके साथ में किसी ना किसी का होना बहुत ज़रूरी था, वो टाइम पे वो अकेली है। खैर दुनिया वाले अगर मदद करते भी है तो एक ना एक दिन सुना देते हैं, लेकिन जब ऊपर वाला मदद करता है तो वो जताता नहीं, वो सुनाता नहीं। तो अल्लाह इसके लिए बेहतर करेगा और सलमा की सब मुश्किल आसान हो जाएंगी इंशाअल्लाह। और अल्लाह गैब से इसकी मदद भेजेगा और इसको किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इंशाअल्लाह। तो प्लीज़ सलमा के लिए ज़रूर दुआ करना कि उसके मुश्किल वक्त एकदम आसानी से कट जाए और उसका बेबी अल्लाह के करम से एकदम अच्छे से और सही सलामत और माँ बच्चे सब कुछ ठीक ठाक रहे, सब कुछ सही सलामत रहे। जो सितारा ने एक गेम खेली थी उसके और उसके बच्चे को ख़त्म करने का, तो वो गेम में वो फ्लॉप हो जाए, बिल्कुल भी कामयाब ना हो। प्लीज़ सलमा के लिए ज़रूर दुआ करें आप लोग। जो मैंने एक बात मुझे कहनी थी कि सलमा ने बहुत ही प्यारा सा ना गिफ्ट दिया है हमें, और इसके लिए भी मैं सलमा का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। अच्छा, वो गिफ्ट भी मैं दिखाना चाहूँगी, तो आप लोग आगे की क्लिप देखना, उसके बाद में हम कुछ बातें करते हैं।
मैंने अपनी तरफ से एक बहुत ही खूबसूरत सा गिफ्ट यहाँ पे रखा है और अल्लाह पाक हमारी इस खूबसूरत सी पेशकश को कबूल करे इंशाअल्लाह, आमीन या रब। फजर की नमाज़ मैंने पढ़ ली है और मैंने कुरान पाक भी यहाँ पे रख दिए हैं। बहुत सारी दुआएं की हैं हम सब के लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने बच्चों के लिए, आप सब के लिए। अल्लाह पाक हमारी वो दुआएं जल्द से जल्द कबूल फरमाए एक दूसरे के हक़ में इंशाअल्लाह, आमीन या रब। इस खूबसूरत दिन के साथ और इस खूबसूरत टाइम के साथ और इस खूबसूरत वक्त के साथ, फजर के वक्त के साथ अल्लाह पाक हमारी दुआओं को कबूल फरमाए, आमीन। और ये कुरान पाक मैंने उनके लिए रखे हैं जो मेरे दिल के बहुत करीब, जिन्होंने ना रात देखा ना दिन देखा, जिन्होंने अपनी नींदें हराम की, अपने बच्चों को इग्नोर किया, अपनी फैमिली को इग्नोर करके मेरे साथ एक सच की लड़ाई में खड़े रहे हैं। उनकी तरफ से मैंने यहाँ पे खूबसूरत से गिफ्ट रखे हैं और अल्लाह पाक ता क़यामत उनको इस चीज़ का सवाब देता रहेगा, ता क़यामत उनको इस चीज़ का सवाब मिलता रहेगा, उनको, उनकी फैमिली को, उनके बच्चों को, क्योंकि यहाँ पे ज़ायरीन आते हैं और पढ़ते रहते हैं। जितने भी ज़ायरीन आएंगे, जितने लोग यहाँ पे पढ़ेंगे, और उन्हें हमेशा सवाब मिलता रहेगा। और ये बहुत बड़ा एक सदका जारिया है और इंशाअल्लाह मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगी कि नेक्स्ट वीक फिर मैं आके रख के जाऊँगी, उससे फिर नेक्स्ट वीक इंशाअल्लाह, क्योंकि मुझे यही लगा कि एक कुरान पाक से खूबसूरत गिफ्ट कोई भी नहीं है उनको देने के लिए। कुरान पाक और फिर मस्जिद नबवी और फिर मस्जिद नबवी में सदका जारिया के तौर पे रख दिया जाए, मुझे नहीं लगता कि इससे बढ़कर कुछ है। तो अल्लाह पाक कबूल फरमाए इंशाअल्लाह।
तो देखा आप लोगों ने, salma ने बहुत ही प्यारा, दुनिया का सबसे ज़्यादा अजीज़, सबसे ज़्यादा महंगा और सबसे खूबसूरत गिफ्ट गिफ्ट दिया है। इसके लिए मैं salma का अपनी तरफ से तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि मस्जिद नबी में बैठ के उन्होंने हमारे लिए दुआएं की और हमारे सबके लिए दुआएं की। और आप सबकी तरफ से भी मैं salma का बहुत बहुत शुक्रिया करूँगी और अल्लाह इसका अजर आपको ज़रूर देगा salma, जो आपने हमारे लिए इतनी बड़ी चीज़ की है। थैंक यू सो मच, आपका दिल से शुक्रिया। और ये शुक्रिया कहने के लिए एक दो हमारी बहनें थी जिन्होंने मुझे कमेंट करके कहा था कि दी salma की इस वीडियो के ऊपर आप ज़रूर बात करें और उसके लिए आप वीडियो बनाएं। तो मैंने कहा था कि मैं बहुत जल्द वीडियो बनाऊंगी, तो वो वीडियो मैंने सोचा है कि आज बना दूं। तो बहुत अच्छा लगा मुझे ये वीडियो बनाते हुए और salma के लिए बहुत सारी दुआएं दिल से, और वो हमारी बहन है, रहेंगी हमेशा इंशाअल्लाह। तो आप सभी भी।
सलमा के लिए प्लीज़ बहुत सारी दुआएं करना और जो सलमा ने हमारे लिए किया है उसके लिए अल्लाह उसको भी अजर देगा और दिल से शुक्रिया कहना चाहूँगी एक बार फिर से। तो ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। हाँ, एक बात और कहना चाहती हूँ कि अब सलमा को कुछ भी नहीं है ऐसा आ, सलमा को कहने के लिए जो टीडी डांसर ने कहा है तो कुछ भी नहीं है उसको बदनाम करने के लिए, उसको गंदा करने के लिए। तो सिर्फ और सिर्फ उसकी आवाज़ को लेके बैठ गए कि आवाज़ पे पर्दा होता है। तो उन लोगों को मैं कहना चाहूँगी कि पहले अपनी अपनी गिरेबानों में झांको, उसके बाद में सलमा के ऊपर उंगली उठाना। तुम लोग हो एक नंबर की कॉल गर्ल, टिड्डी डांसर हो और आए बड़े सलमा से हदीस की बातें करने वाले, उसके ऊपर उंगली उठाने वाले। लख लानत है तुम लोगों के ऊपर, डूब के मर जाओ मनुसो। तो ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।